अस्सलाम वालेकुम। तो आपने naan तो बहुत खाया होगा घर में बना के या बेकरी से ला के, तो क्या आपने कभी keema naan खाया है? अगर नहीं खाया है तो ये तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है keema naan, मेरा तो फेवरेट है। अगर आप भी बना के खाओगे ना तो आपका भी फेवरेट होने वाला है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम आटा गूंद लेंगे keema naan के लिए। तो यहाँ हमने चार कप मैदा लिया है, वजन से 600 ग्राम है। तो उसमें डाल देंगे वन टीस्पून नमक, टू टीस्पून शक्कर और टू टीस्पून डाल देंगे यीस्ट, इसे खमीर भी बोला जाता है। और सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिला लेना है। अब हमें क्या करना है, थोड़ा सा बीच में जगह बनाना है और उसमें डाल देना है एक अंडा। और यहाँ हमने गुनगुना पानी लिया है, तो अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल के ना हमें एक सॉफ्ट आटा लगाना है। और यहाँ हम डाल देंगे चार टीस्पून ऑयल और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के ना खूब अच्छा आटा सॉफ्ट गूंद लेना है। तो ये देखिए पाँच छः मिनट आटा को हमने अच्छे से गूंद लिया है और आटा खूब अच्छा सा हमारा सॉफ्ट हो गया है। अब यहाँ एक बड़ा सा प्याला लेंगे और सब तरफ उसमें ऑयल लगा लेंगे और जो हमने आटा गूंदा है ना उसे रख देंगे और ऊपर भी आटा के ऑयल लगा लेंगे और कोई चीज़ से ना कवर करके गर्म जगह पर रख दीजिएगा दो घंटे के लिए। तो अब गैस पर एक फ्राई पैन चढ़ाएंगे और उसमें तेल डाल के ना थोड़ा सा गर्म कर लेंगे। अब इसमें डाल देंगे इस तरीके से एक चॉप किया हुआ प्याज और चलाते हुए ना थोड़ा सा पकाना है, खूब ज़्यादा नहीं पकाना है। अब इसमें डाल देंगे हम मटन का keema. तो ये हमारे पास मटन का keema 600 ग्राम है और keema हमारा ना थोड़ा सा मोटा है, अगर आप चाहे तो बारीक वाला keema ले सकते हैं। अब इसे ना डाल के अच्छे से मिला लेंगे और उसमें कुछ पाउडर मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले अदरक लहसुन हरी मिर्च का पेस्ट डालेंगे। तो हमने एक चम्मच भर के लिया है और नमक डाल देंगे वन टेबल स्पून के बराबर या जायके के हिसाब से डाल दीजिएगा और सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। अब डालेंगे जीरा काली मिर्च पाउडर। तो वन टीस्पून हमने लिया है, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला और हाफ टी स्पून हल्दी डाल देंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेते हैं। अब इसे ना ढक के हमें keema को खूब अच्छे से पका लेना है और मीडियम फ्लेम कर देना है और बीच-बीच में हमें चेक करते रहना है और चलाते रहना है। जो keema पानी छोड़ा है ना उसी में हमारा keema भी गल जाएगा और सारा पानी ड्राई हो जाएगा। तो ये देखिए keema हमारा खूब अच्छे से पक गया है और जो पानी छोड़ा था ना अच्छे से सूख भी गया है। तो अब हम क्या करेंगे, गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं। उसके बाद डाल देंगे हाफ टी स्पून चाट मसाला और दो बारीक कटा हुआ हरी मिर्च और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। सारी चीज़ों को चला के मिला लेते हैं और उतार के ठंडा कर लेते हैं। तो ये देखिए दो घंटा आटा को भी रखते हुए हो गया है और खूब अच्छे से आटा में खमीर आ गया है। आप देख सकते हैं इसे कितना अच्छा जाली बना है। अब इसे हम बाहर निकाल के खूब लंबा एक रोल टाइप के बना लेंगे और सूखा मैदा लगा लीजिएगा कि हाथों में चिपके ना। तो अब ना हम क्या करेंगे, इसमें से पांच पीस कर लेंगे कट करके। अगर आप चाहे तो इतने आटे में ना छह naan बना सकते हैं, छह पीस करके। अब हम क्या करेंगे कि इससे एक लोई बनाएंगे और एक प्लेट में रखते जाएंगे।
अब एक लोई लेंगे और हाथों से पहले थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे इस तरीके से। उसके बाद थोड़ा सा बेलन करके बड़ा करना है, ज़्यादा बड़ा नहीं करना है। अब जो हमने keema बनाया था ना, उसमें से रखेंगे इस पर। अपने हिसाब से रख दीजिएगा जितना आपको कम या ज़्यादा रखना हो। अब ना इस तरीके से सब तरफ़ से करते हुए हमें बंद कर लेना है। अब हाथों से दबा के इस तरीके से बड़ा कर लीजिएगा और उसके बाद बेलन से बेल लीजिएगा। खूब पतला मत बेलिएगा, थोड़ा सा मोटा रहने दीजिएगा। अब naan में ना एकदम बेकरी वाला लुक देने के लिए हाथों से इस तरीके से किनारे किनारे निशान बना लेंगे और एक चाकू लेंगे और बीच बीच में सब तरफ़ भी कर लेंगे इस तरीके से। तो ये देखिए एक naan हमारा तैयार हो गया है। अब इसे एक ट्रे में रखेंगे और यहाँ पर हमने एक अंडा के जर्दी लिया है और उसमें दो चम्मच के बराबर दूध डाल दिया था और अच्छे से मिला लिया था। अब बर्फ़ से सब तरफ़ naan में हमें लगा देना है और थोड़ा सा कलौंजी और सफ़ेद तिल डाल देंगे। तो अब इसे हम ओवन में रख देंगे बेक होने के लिए। तो पहले से ना ओवन को हम फ्री हीट कर लिया था 10 मिनट के लिए और 10 मिनट के लिए टाइमिंग भी फिट कर देंगे और रड हमारा ओवन का नीचे ऊपर दोनों चालू है और, और ढाई सौ डिग्री हमारा ओवन का टेम्परेचर है। तो ये हमारा naan बेक हो चुका है, इसे हम बाहर निकाल लेते हैं। तो ये हमारा naan बहुत अच्छे से बेक भी हो गया है और बहुत अच्छा कलर भी आ गया है। तो दिख रहा है ना कितना टेस्टी लग रहा है, बेकरी से आया है। तो अभी हमें इसे खाना नहीं है। अब हम क्या करेंगे, इसमें बटर लगा देंगे। आप बटर या घी कुछ भी लगा दीजिएगा और लगा के ना 10 मिनट कपड़े से ढक दीजिएगा तो naan हमारा ना और सॉफ्ट हो जाएगा। और हमने ना थोड़ा सा धनिया पत्ती भी डाल दिया था। तो चलिए इस naan को मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। तो देखिए कितना अच्छा सब तरफ़ पक भी गया है और बहुत प्यारा कलर भी आ गया है और बहुत सॉफ्ट भी बना है और टेस्ट में तो लाजवाब है। तो आप भी इसे एक बार ज़रूर बना के खाइएगा और मुझे कमेंट में बताइएगा कि आपका naan कैसा बना था। और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।